हेलो गाइस वेलकम बेक तो माई यूटूब चेनल उमीद करता हूँ कि आप सभी लोग बढ़िया होंगे नागे भी बढ़िया ही रहे न ये बढ़ी अच्छी बात कही है तो गाइस आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरस्टिंग होने वाली है क्योंकि गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि बास सुमुलेटर इंडोनेसिया गेम के अंदर आप जो असो कले लेन का ट्रॉक डाउनलोड करते हो उस ट्रॉक में आपको अगर ब्लेक और रेड ग्लास की प्रोब्लम आ रही है तो उसी का सोल्यूशन में आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ और वो भी बिना किसी पासवर्ड के और ज़ेश डर चीवर रेप के और ये प्रोब्लम हमारी गेम में क्यों आती है उसके बारे मैं भी आगे मैं वीडियो में बताने वाला हूँ इसलिए वीडियो को पूरा इंड तक देखना अगर आप वीडियो को स्किप कर दोगे तो आपको जो असो क्ले लेन के ट्रॉक में ब्लेक और रेड ग्लास की प्रोब्लम आ रही वो सोल नहीं हो पाएगी इसलिए वीडियो को पूरा इंड तक देखते रहे न और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना सबसे पहले गाइस मैं आपको असो क्लेलेन का ट्रॉक के से डाउनलोड करते हैं उसके बारे में बताऊंगा क्योंकि आप जो ट्रॉक डाउनलोड करते हो उसे में गलती करते हो इसलिए बलेक और रेट ग्लास की प्रोब्लम आती है तो सबसे पहले गाईस आपको truck को download करने के लिए और बार की तरह playstore में जाके एक app download करना पड़ेगा तो गाईस playstore में आ जाने के बाद यहाँ पर आपको search bar में search करना है mode truck india गाईस आप जैसे यहाँ पर search करोगे तो यहाँ पर हमारा जो पहले number का app है यहां से आपको load कर लेना है तो चलिए अभी मैं यहां से डाइरेक open कर देता हूँ तो guys आप जैसे इस एप के अंदर आओगे तो यहां पर यह देखो यह जो arrow दिख रहे है उसके उपर आपको click कर देना है और arrow जैसे आप यहां पर click करोगे तो यहाँ पर हमारे बहुत सारे असो खलेगा लेन के ट्रक मोड आ जाएंगे तो यहाँ पर हमारे जो असो कलेगा 3-7-1-8 TROCK मोड है वो जो यहाँ पर हमारे पहली लेन में सबसे पहला है तो उसके उपर मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूं तो आप जैसे यहां पर क्लिक करोगे तो यहां पर हमारा ASOClayland truck की डाउंलोड करने के फाईल आ जाएगी और उसके साथ यहां पर उसकी 5 लिवरी आ जाएगी तो सबसे पहले में आपको ASOClayland truck की फाईल को केसे डाउंलोड करना है उसके बारे में बताता हूँ फाइल को डाउनलोड करने के लिए आपको उसके उपर क्लिक कर देना है आप जैसे उसके उपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर ग्रीन करका जो एरो दिख रहा है आपको डाउनलोड करने का उसके उपर क्लिक करना है तो आप जैसे arrow पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर हमारे असोग लेलें टॉक है उसकी media फाइल यहाँ पर open हो जाएगी उसको download करने के लिए यहाँ पर यह देखो blue फाइल है उसके ओपर क्लिक कर देना है तो अभी फाइल डाउनलोड हो जाए उसके बाद आपको यहाँ पर बेक चले जाना है और अभी आपको track mode डाउनलोड हो गया है लेकिन आपको लिवरी कैसे डाउनलोड करने उसके बारे में बता देता हूँ तो यह देखो यहाँ पर पंच लिवरी देर आप किये उसमें से आपकोई सी भी लिवरी डाउनलोड कर सकते हो मैं यहाँ पर यह जो पहले नंबर की लिवरी यह वो डाउनलोड करने वाला हूं तो सिंपली से मैं उसके उपर क्लिक कर दूँगा यह से उसके उपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर एरो दिख रहा है ग्रीन कलर का उसके उपर क्लिक करना है और यहां से इसकी livery को भी डाउनलोड कर लेना है जलिए अभी मैं bus simulator इंडोनेशिया में जाके भी दिखा देता हूँ तो guys mode और लिवरी डाउनलोड हो जाए उसके बाद आपको bus simulator इंडोनेशिया में आ जाने है और वहां पर आपको जाना है mode के अंदर उसके बाद import के अंदर जाना है उसके बाद file manager में जाने के बाद download पे जाना है और यहाँ पर यह देखो यह हमारा जो असोग लेलेन का जो टॉक वाली file है उसके अपर click कर देना है और यहाँ पर आपको 30,000 रुपे देखर या फिर एक video देखकर आपको यह mode को डाउनलोड कर लेना है तो जैसे मैंने 30,000 रुपे यहाँ पर पे किये उसके बाद यहाँ पर यह देखो अमारा असोग लेलेन का टॉक आ गया है आपने यह सिर्फ यहाँ पर टॉक ही डाउनलोड किया उसकी लिवरी को डाउनलोड नहीं किया है तो चलिए अभी मैं बता देता हूँ इसकी लिवरी कैसे डाउनलोड करनी है लिवरी को डाउनलोड करने के लिए आपको टॉक को गेरेज में ले आना है और यहाँ पर यह देखो बीच में ओप्शन दे रखा है उसके उपर क्लिक कर देना है उसके बाद आपको browse livery में क्लिक करना है और यहाँ पर file manager में जाने के बाद download पर जाना है यहाँ पर यह देखो हमारी जो असो clayland का truck है उसकी जो png है base 1 png उसके उपर क्लिक कर देना है और यहाँ पर यह देखो यह हमारी livery जैसे ही मैंने add की तो तो यहां पर अमारा ब्लेक जो मिरर है वो यहां से दूर हो गया है और अमारी जो ब्लेक ग्लास की जो प्रोब्लम आ रही थी वो यहां से हट गई है तो अभी यहां पर यह देखो आप साफ साफ यहां पर देख सकते हो कि ब्लेक ग्लास जो आ रहा था वो यहां पर हट गया ह तो black glass की जो problem है और red glass की problem वो इसलिए आती है कि आप truck download करते हो लेकिन इसकी library को download करना भूल जाते हो इसलिए black glass आता है तो guys अभी मैंने आपको यहाँ पर पूरा live proof करके दिखा दिया जो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को like कर देना और चनल को भी subscribe कर देना तो अभी मिलते हैं next video के अंदर तब तक के लिए bye bye